हेलो फ्रेंड मैं हूँ शिल्पी अलदवानी से आ गई हूँ एक और नई DIY के साथ कर रहे थे आप लोग मेरा वेट तो आज हम प्लास्टिक के कंटेनर के साथ कुछ करने वाले हैं प्लास्टिक के कंटेनर का जो कैप होता है ना उसको हम यूज करके एक बहुत सुंदर सा DIY बनाएंगे तो जैसा मैंने आपको बताया था कि रजगुले वाले कंटेनर का कैप रखा था उससे पहले मैंने जो दो प्लांटर बनाये थे उनका भी कैप रखा था तो तीन कैप हो गए थे इनके साथ हम कुछ एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं तो सबसे पहले मैं इसमें वाइट एक्रिलिक कलर से इसे कोट कर दूँगी मैंने आपर प्राइमर यूज नहीं करा है क्योंकि प्राइमर थोड़ा सा हलका होता है और मुझे जो इसमें प्रेंट है वो अच्छे से हाइट करना था इसलिए मैंने वाइट एक्रिलिक कलर यूज करा है आप जैसो भी यूज कर सकते हैं अब इन तीनों को ही बारी-बारी से हम कोट कर देंगे वाइट कलर से और सूखने के लिए रख देंगे acrylic color बहुत जल्दी dry हो जाता है और यह DIY मेरा एक ही दिन में बनकर ready हो गया था अब यहां पर मैं direct black color से brush की help से अपनी design बना रही हूँ freehand आप चाहें तो pencil से draw कर सकते हैं या फिर black permanent marker भी use कर सकते हैं अगर आपके drawing अच्छी नहीं है या आपको hesitation हो रही है ड्राइंग करने में तो आप print out निकाल सकते हैं और उसे carbon के help से इस पर trace भी कर सकते हैं इस तरह से मैं एक colorful सा DIY बना रही हूँ जो हमारे घर में सुंदर लगेगा लगाने के बाद आप इसे drawing room में लगा सकते हैं cow bell बहुत सुंदर लगेगी इसके नीचे और जब हवा मेना बसती और जो टंटन की हवाज आती है तो बहुत ज्यादा स्वीट लगती है और एक positive wipes लेकर आती है हमारे घर में तो फिलाल मैं इसमें कोई bell नहीं लगा रही हम simple सा एक hanging बनाएंगे लेकिन आप इसमें अपने हिसाप से और अपने घर के हिसाप से changes कर सकते हैं color अपने मन पसंद ले सकते हैं मैंने आप पर 3 vibrant से color लिये हैं जो की बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं सारी ही design मैंने blue pottery लिया है लेकिन color किसी में भी blue नहीं करा है तो color के साथ हम experiment करने वाले हैं हम different color करेंगे अब आप इसमें side में mirror work कर सकते हैं या फिर कुछ लेस या गोटा लगा सकते हैं वो सब पिलकुल आपके उपर depend करता है इससे हमारी सारी design बनकर ready हो रही है color आप waterproof लेंगे जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में बनाती हूँ क्योंकि बाद में हमारा जो DIY है उसे फिर damage होने का डर ब्रकुल खतम हो जाता है अब बारी है color की तो color acrylic color में यूज कर रही हूँ camel के color है chrome yellow आपर मैं कर रही हूँ ज्यादा पानी मिलाकर नहीं करेंगे थोड़ा सा color को हम गाड़ा ही रखेंगे और बहुत पतले round brush की हाल से पुरी design को fill कर देंगे round brush हम इसलिए यूज करेंगे क्योंकि बीच बीच में हमें अच्छे से color करना है एक color को एक जो हमारा cap से complete हो जाने के बाद दूसरे cap में औरेंज color कर रही हूँ बनने के बाद कोई भी नहीं समझ पाएगा कि आपने cap यूज कर रहे है यलो के साथ orange color बहुत ज़्यादा सुन्दर लग रहा है और third में मैं red color कर रही हूँ इन तीनों ही color का combination बहुत ज़्यादा सुन्दर लग रहा था यह देखिया अब तीनों में color हो जाने के बाद जो हमने flowers छोड़े है ना उन्हें हम white color से दुबारा से कर देंगे highlight च्योंकि इससे पहले हमने सिर्फ एक ही coat करा था अब black color से हम finishing देंगे flower के अंदर थोड़ी थोड़ी सी lining बनाएंगे जिसे और ज़्यादा attractive लगने वाला है आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो बिना चैनल को subscribe किये वे नहीं जाएगा मुझे support कीजिएगा मेरे चैनल को support कीजिएगा और मेरी YouTube family को और बढ़ा करते चाहिएगा मुझे बहुत अच्छा लगेगा और आपको भी कुछ ना कुछ नया सीखने को जरूर मिलेगा और वीडियो में अगर आप मेरे चैनल में पहले से हैं सब्सक्राइब किया हुआ है आपने तो वीडियो को like कीजिएगा शेयर कीजिएगा और comment जरूर कीजिएगा सारे फ्लावर्स को हम black color से highlight कर रहे हैं तीनों में ही अलग अलग डिजाइन मैंने बनाई है किसी में भी repeat नहीं किया कोई एक डिजाइन अगर आप चाहें तो एक ही डिजाइन को तीनों में भी copy कर सकते हैं उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा black outline करने के लिए brush आपको बहुत पतला लेना है आप double zero, triple zero ले सकते हैं और बहुत अराम अराम से बहुत सपाई से अगर आप brush से कर रहे हैं तो ध्यान से करेंगे क्योंकि मैंने भी बहुत अराम अराम से और बहुत दीरे दीरे इसको complete किया है जितनी जल्दी आपको वीडियो में दिख रहा है उतनी जल्दी मैंने हाथ नहीं चलाया है अब बाद में हम hanging बनाएंगे आप चाहें तो हम पर cowbells लगा सकते हैं या कोई भी और beats लगा सकते ह बना रहे हैं अच्छे से नॉट लगा देंगे जिससे खुले न इस पीच मेरे चैनल पर बहुत सारे नए लोग जुड़े हैं मैं उन सब को thank you बोलूँगी कि आप लोग मुझे support कर रहे हैं चैनल को इतना प्यार दे रहे हैं तो आपका दिल थे बहुत बहुत धन्यवाद अब हम नीचे गरम नाइफ करके उससे होल करेंगे अगर आपकी एश कम है तो प्लीज बढ़ों की हैल्प लीजिएगा होल करने के लिए उपर भी एक होल कर देंगे जिससे हम इसे हैंग करने के लिए लूप बना दे और अगर आप इसे फ्रेज मैगनेट की तरह भी तूरत लग रहे हैं